अभी अभी जो संदेश आप सुनने वाले हैं उसे अर्ल नाइट इंगल ने 1956 में लिखा था और रिकॉर्ड किया था। भोगने के लिए होता है जबकि अन्य लोग उसके अपने परिवार के ही तरह जिंदगी भर बस जीवित रहने के लिए जूशते रहते हैं। जब बड़े बुजर्गों से उसे अपने सवाल का जवाब नहीं मिला तो उसने जो कुछ मिल जाए पढ़ना शुरू कर दिया। य एक शनिवार की सुबर उसकी अनुपस्थिती में सेल्समैनों के एक छोटे समों के बीच उसका रिकॉर्डिट संदेश सुनवाया गया। जब अर्ल लोट कर वापस आया तो उसे मालूम हुआ कि उसकी संदेश का उन लोगों पर ऐसा जादु भरा असर हुआ है कि वे अप अपने रिकॉर्ड की कई प्रतियां बनवाई। अर्ल के आश्चरे का ठिकाना नहीं रहा जब बिना किसी विग्यापन, प्रचार या मार्केटिंग के बहुत ही थोड़ी समय में उस संदेश की 10 लाग प्रतियां बिख गई। अर्ल को स्वर्ण रिकॉर्ड मिला। अपने स्थापित हुआ। और चोकि अर्ल ने सरवातिक आश्चरजनत रहसे का सच्चा अर्थ धोंड निकाला था, जिससे किसी के जीवन की उपलब्धियां निर्धारित होती हैं, वे स्वयम भी अपनी घोर निर्धनता से उपर उठकर घर-घर का एक जाना पहचाना नाम बन ग जिसे देश विदेश में सुना जाने लगा। मैं डाइना नाइटेंगिल हूँ, उनिस सो नवासी में अपने पती के म्रत्यों के बाद से मैं लगातार कोशिश करती रही कि दुनिया को प्रेरित और रोमांचित कर देने वाले अर्ल के धेरु संदेश नए से नए प्रभा जनक रहसी को एक ऐसा संदेश मानते हैं, जिसने उनके जीवन को सबसी ज्यादा प्रभावित किया है। अर्ल ने अपने जीवनकाल के पिछले 32 वर्षों में सरवाथिक आश्चेरे जनक रहसी को बदलते समय के साथ कई बार संशोथित किया। इन परिवर्तनों की कारण औ आज भी उतना ही सही, उतना ही कीमती और उतना ही महतोपूर्ण है जितना कभी उस समय था। तो अब मैं आप सब को आमंतरत करती हूँ कि आप आराम से बैठ जाएं और अर्ल नाइटिंगल के इस मूल रिकॉर्डिंग सरवाथिक आश्चेरे जनक रहसे का आनंद उठाएं मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस दुनिया का सबसे आश्चेरे जनक रहसे क्या है। इस बात को अभी बहुत लंबा समय नहीं गुजरा है कि महान चिकटसक और नोबेल पुरसकार विजेटा, अलबर्ट स्विल्जर से लंदन में एक इंट्रव्यू के दौरां किसी र पारे में आप से बात करना चाहता हूँ। आज हम एक सुनहरे युग में रह रहे हैं। ये वो दौर है जिसके लिए आपनी हजारों वर्षों से सपने देख रहा था और महनत कर रहा था। लेकिन जब आज ये दौर हमें उपलब्द हो गया है तो हमने इसे प्रदत मान ल लिया है यूँ ही उपहार में मिला हुआ। लेकिन इसके पीछे छेपे संघर्ष और महनत को हम भूल गए हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि दरसल होता क्या है। चलिए हम ऐसे सौ लोगों को लेते हैं जिन्होंने 25 वर्ष की उमर में अपने कैरियर की शुरुआत की। क्या आपको अनमान है कि 65 वर्ष की उमर तक पहुंचते पहुंचते इनके साथ क्या होगा। पचीस की उवर में शुरुआत करते हुए इन सब का विश्वास है कि ये कामयाब होंगे। यदि आप इनमें से किसी से भी पूछें कि क्या आप कामयाब होना चाहते हैं तो वो कहेगा नश्यत तोर पर। और आपने गोर भी किया होगा कि उसकी आँखों में जीवन के प्रते एक उत्सुकता एक जिग्यासा है। आँखों में खास तरह की चमक और हावभाव में एक स्पस्ट दृड़ता है। और जीवन उसके सामने एक खूब सूरत एक रोचक अभि भर हो चुके होंगे, इस उमर में भी काम कर रहे होंगे और बाकी नब्बे टूट चुके होंगे। अब जरा एक पल सोचिए, सौ लोगों में से सिर्फ पांच किसी इस तर तक पहुँच सके। इतने ज्यादा नाकाम क्यों रहे? उस चमक, उस चंगारी का क्या हुआ? जो पांच प्रतिशक ने सफलता हासिल की, तो हमें सफलता को सपष्ट भी करना होगा और ये है सफलता की परिभाशा। सफलता का इर्थ है किसी महान लक्ष को सपष्ट निर्धारित कर उस दिशा में आगे पढ़ना। अगर एक आदमी पहले से निर्धारित लक्ष की दिशा हुए उस दशा में आगे बढ़ना है महान मनोवग्यानिक रोलो में ने एक अदभूत किताब लिखी है मनुष्व की स्वेम की खोच इस पुस्तक में उने कहा है हमारे समाज में साहस और होसले की विप्रीत चीज कायरता नहीं है बलकि ये है अनरूपता आज हमारे सामने जो सबसे बड़ी मुसीबत है वो है अनरूपता यानि बिना सोचे समझे भीड के अनरूप चलने की मनस्त थे अधिकांश लोग वैसा ही कर रहे हैं जैसा दूसरे कर रहे हैं ये जाने समझे बगएर कि क्यों लगबक साथ वच्छ की उम्र से हम पढ़ना शुरू कर देते हैं पचीस के होते होते हम रोजी रोटी कमाना शुरू कर देते हैं साथ ही परिवार की देखभाल भी लेकिन 65 वच्छ की उम्र का होने पर भी हम ये नहीं सीख पाते कि आर्थिक रूप से आत्म निर्भर और निश्चनद कैसे हुआ जाए क्यों इस लिए कि हम बस औरों की ली परिख्या में लोग औरों की नकल क्यों करते हैं इसका उत्तरवे भी नहीं जानते इन लोगों का विश्वास है कि परिस्थतियों ने उनका जीवन एक सांचे में गढ़ दिया है ऐसे लोग बाहर से बाहरी शक्तियों से नरदेशत होने वाले लोग हैं एक बार बहुत सार लोगों के पास इसका कोई कारण नहीं था यदि आप उनसे पूछें तो वे कहेंगे सभी लोग सबेरे उटकर काम पर निकल जाते हैं और यही कारण था कि वे इसे करते थे क्योंकि बाकी लोग भी ऐसा ही कर रहे हैं अब हम सफलता की अपनी परिभाशा पर वापस चलें स सभल कौन होता है सिर्फ वही आदमी जो अपना लक्षे सपच्ट कर फिर उसकी तरफ आगे बढ़ता है ऐसा आदमी कहता है मुझे जीवन में ये बनना है और फिर उस दशा में काम शुरू करता है मैं आपको बताता हूँ कि सभल लोग कौन है वो स्कूल टीचर सभल है जो तरह निभावी रही है वो कौने का गैस स्टेशन चलाने वाला आदमी सफल है क्योंकि उसने यही पेशा अपनाने का लक्ष नरधारित किया था वो सेल्समेन काम्याब है जो एक टॉप सेल्समेन बनना चाहता है और इसी उद्देश से अपना व्यवसाय जमाता है हर वो आ इस परधा करने की जगे हमें स्वैम अपना कुछ मौलिक स्रिजत और स्थापित करना है लगभग 20 शालों तक मैं उस कुझी की खोश करता रहा जिससे आदमी के आने वाले कल के बारे में पहले से सब कुछ मनमाफिक निर्धारित किया जा सके क्या इसी कोई कुझी है मैं ज जान सके और इसे इस्तेमाल करना जान सके मैं आपको बताओं ऐसी कुझी उपलब्द है और मैंने इसे पाया भी है क्या आपको कभी इस बात पर हैरत हुई है कि दुनिया में इतने सारे लोग कड़ी महनत और इमानदारी से काम करते हैं लेकिन उन्हें जीवन में कुछ खा जीता है सोना हो जाता है क्या आपने कभी गौर किया है कि एक आदनी जो अपनी जीवन में काम्याब हुआ वो हमेशा सफलता के दिशा में ही प्रतन शील रहा जबकि असफल रगते हमेशा असफलता के दिशा में ही काम करता रहा ऐसा सिर्फ लक्षों की वज़े से ही हुआ हमने से कुछ लोगों के सामने लक्षे होते हैं और वे उसी दिशा में काम करते हैं जब कि कुछ लोगों के सामने कोई लक्षे ही नहीं होता लक्षे साथ रखने वाले व्यक्ति सफल होते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि किस दिशा में आगे बढ़ना है एक ऐसे जहाज के बारे में सोचिए जो बंदरगाह से बस चलने ही वाला है अपनी यात्रा के पूरे नक्षे और पूरी योचना के साथ जहाज के कैप्टन और चालक दल के सरस्यों को ये अच्छी तरह मालूम है कि इसे तहा जाना है और कितना समय लगेगा इस जहाज के सामने एक सपष्ट लक्ष है सपष्ट लक्ष और सपष्ट मैप रखने वाला जहाज 10,000 बार अभियानवे से 9,999 बार अपने उसी लक्ष पर पहुँचेगा जहां के लिए ये रवाना हुआ था यानि शत प्रतुशत लक्ष पर अब इसी तरह के एक दूसरे जहाज के बारे में सोचीए फरक सिर्फ इतना है कि इस पर कोई कैप्टर नहीं है और नहीं कोई चालक सरस्य इस जहाज के सामने कोई लक्ष नहीं है, कोई उद्देश नहीं है बस इंजन स्टार्ट करके इसे जाने दिया जाता है मैं सोसता हूँ कि आप भी मुझे से सहमत होंगे कि बंदरगाह से निकलने के बाद जहाज या तो डूब जाएगा या तूफान में घर जाएगा या फिर किसी विरान टापू पर बंद हो जाएगा ये किसी स्थान पर पहुँची नहीं सकता क्योंकि इसके सामने ना तो कोई लक्षे है और नहीं इसके साथ कोई मार्ग दर्शन बिल्कु यही बात मनुश्य पर भी लागू होती है एक सेल्समैन का ही उधारन दीजे आज दुनिया में कोशल सेल्समैन के विवसाय से बढ़कर काम्याबी की उम्मीर किसी और पेशे में नहीं है अगर हमारे सामने लक्षे स्पच्ट हों और हम अपने काम में होश्यार हों तो सेलिंग प्रोफेशन याने बिक्री का विवसाय दुनिया का सबसे ज़्यादा आमदनी वाला पेशा है आज हर कम्पनी को होश्यार से होश्यार सेल्समैन के जरूरत है और वे उसे बढ़ा चढ़ा कर पारिश्टमिक देने को तयान है उनके लिए तरके की असीन संभाबनाएं हैं लेकिन आपको ऐसे कुशल लोग कितने मिल पाते हैं किसी ने एक बार कहा भी था कि आज मानव जाती का पूरा ध्यान मजबूत लोगों को फाइदा उठाने से रोकने में नहीं बलकि कमजोर लोगों को नुकसान उठाने से रोकने में हैं आज अर्थ विवस्था की तुलना एक कनवाई काफिले से की जा सकती है जिस तरह काफिला उसी गते से आगे बढ़ता है जिससे उसकी सबसे धीमी गते वाली टुकडी भी साथ साथ चल सके ठीक उसी प्रकार आज पूरी अर्थ विवस्था अपनी सबसे कमजोर कड़ी की हिफाज़त में धीमी पड़ गई है इसलिए आज रोजी रोटी कमाना तो काफी आसान हो गया है आज आजेविका के लिए या परिवार चलाने के लिए किसी खास बुद्ध या प्रतिभा की जरूरत भी नहीं पड़ती आम तोर पर आदमी रोजी रोटी की इसी सुरक्षा की तलाश में रहता है और ये तथा कथ़त सुरक्षा हमें उपलब्द भी है लेकिन ये फैसला हमें करना है कि सीमा रेखा से कितनी उचाई का लक्षे हम अपने लिए निर्धारित करना चाहते है चलिए अब हम दुनिया के सबसे अश्चर जनक रहसे पर यानि जो कहानी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ उस पर वापस चले जीवन में इस पश्च लक्ष रखने वाले लोग क्यों सफल होते हैं और लक्ष वहीन लोग क्यों असफल हो जाते हैं चलिए अब मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताता हूँ जने आप अगर सच में समझ लेते हैं तो आपके जीवन में बहुत जल्दी बदलावाएगा जो कुछ मैं आपसे कहने जा रहा हूँ अगर आप उसे पूरी तरह समझ लें तो आपका जीवन ऐसा नहीं रहेगा जो आज है आपको अचनक वो सवभाग्य मिल जाएगा जो अरसे से आपको लुभाता रहा है आप जो कुछ भी चाटे हैं वो सब आपके समक्ष साकार हो जाएगा और आप उन सभी चिन्ताओं समस्याओं और परिस्थतियों से मुक्त हो जाएगे जो अरसे से आपको घेरे हुए थी शंकाएं और भै अतीत की चीज़ें हो जाएगी सफलता और असफलता की कुझी क्या है मैं आपको बतलाता हूँ हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं मुझे एक बात फिर दोहाने दीजिए हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं पूरे इतिहास में जो भी महान बुद्धिमान लोग हुए हैं चाहे वे शिक्षक हों, दार्शनिक हों या पेगंबर हों। उनके विचारों में कई मुद्दों को लेकर मत भेद रहा है। लेकिन एक मात्र इसी मुद्दे पर वे पूरी तरह सहमत रहे हैं। महान रोम समराट मारकस एरियलिस्ट ने कहा था मनुष्य का जीवन वैसा ही बनता है जैसा उसके बिचारों से बनाते हैं। डिसरैली ने इसी बात को इस प्रकार कहा है कि ये ये मनुष्य चाहे और प्रदेख्शा करे तो हर चीज उसे हासल हो सकती है। बहुत लंबे और गह वैसा ही बनता है जैसा वो पूरे दिन भर सोचता है। विलियम जेम्स ने कहा था मेरी पीड़ी की सबसे बड़ी खोज यही है कि मनुष्य अपनी सोच और अपने विचारों में परिवर्तन लाकर अपने जीवन को भी बदल सकता है। और उन्होंने ये भी कहा कि जरूरत स हमारी सोच, हमारी आदितों और भावनाओं से इसकदर गुठ जाती हैं कि हमारा विश्वास साकार हो जाता है। विलियम जेम्स ने ये भी कहा था कि यदि आप किसी परिणाम विशेश के बारे में काफी ज़्यादा सोचें तो आप निश्च तोर पर उसे हासल भी कर लें अगर आप अमीर बनने के इच्छा रखते हैं, तो आप नश्रत तोर पर अमीर बन जाएंगे, यदि आप विद्वान बनना चाहते हैं, तो विद्वान बनेंगे, इसी प्रकार यदि आप भला बनना चाहते हैं, तो नश्रत तोर पर भले बन जाएंगे, आपको सिर्फ ये क करना हैं कि वस्तो विशेश या लक्ष के लिए वास्तेवे कि च्छा शक्ते विक्सित करें और उस दौरान एक मात्र वही लक्ष आपके सामने हो ऐसा नहो कि एक ही समय सैक्णों अलग-अलग चीजों पर आपका ध्यान बटके आपको बाइबल का वो कथन याद होगा कि जो विश्वास करता है उसके लिए सब कुछ संभव है डॉक्ष नॉर्मन विंसें पेले ने कहा है कि पूरी स्रिष्टि के महानतम नियमों में से ये एक है कि अगर आपकी सोच नकारात्मक हो तो नकारात्मक परिणाम ही आपके सामने आएंगे और यदि आप सकारात्मक सोचे तो जो भी आप करेंगे उसका नतीजा भी सकारात्मक होगा ये एक साधारन सी वास्विक्ता है जो सम्रिध्धी और सफलता के इस आश्चे रिजनक नियम का अधार है कि वल चार शब्दों में कहा जाए तो विश्वास करो सफलता पाओ विलियम सेक्सपीर ने इसे इस तर बरनाद शौ का कहना है कि लोग अपनी हालत के लिए हमेशा अपनी परिस्थितियों को दोच देते हैं लेकिन मैं परिस्थितियों में विश्वास नहीं करता इस दुनिया में काम्याबी हासल करने वाले लोग वे लोग हैं जिन्होंने काम की शुरुआत की और अपनी मनच किसी ठोस और सार्थक लक्ष के बारे में सोचें तो हम जरूर इसे हासल भी कर लेंगे। दूसरी और वो आदमी जिसके सामने कोई लक्ष नहीं है जिसे नहीं मालूम कि उसे कहां जाना है और जो इसी वज़े से संशे, भय, चिंता और परिशाणियों में धिरा है वो वैसा ह हो जाएगा जैसा कि वो सोच रहा है और अगर ऐसा है कि वो किसी भी चीज़ के बारे में नहीं सोच रहा है तो वो आदमी कुछ भी नहीं बन पाएगा। आईए, अब ये समझें कि ये सारा कुछ कैसे काम करता है, क्यों हम वैसा ही बन जाते हैं जैसा कि हम सोच नहीं, मैं तरह किसान का है वो जो चाहे बोए जमीन को इससे कोई मतलब नहीं है ये ध्यान दीजिए कि मनुष्य का मन भी जमीन के ही समान है बलकि हम मानव मन की तुन्ना में ही जमीन का उधारन दे रहे हैं जमीन की ही तरह मन को भी इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आप उसमें कैसे वि यदि आप सकारात्मक विचार बोएंगे तो काम्याबी की फसल काटेंगे और यदि नकारात्मक विचार बोएंगे तो नाकामी ही हाथ लगेगी। बाइबल में कहा भी गया है आप जैसा बोएंगे वैसा ही काटेंगे। यदि यदि ये सही है तो लोग अपने मस्तिष्क का अधिक इस्तेमाल क्यों नहीं करतें। लोगों के पास इसका भी जवाब है। हमारा मस्तिष्क एक उन्नत यंत्र के रूप में हमें जन्म से ही मिला हुआ है नेशल्क मुफ्त। और जो चीजें हमें मुफ्त मिलती हैं उनको हम बहुत कम महत्व देते हैं। महत्व देते हैं उन चीजों को जो पैसे से आती हैं। जबकि हकीकत में इसकी विपरीत बात ही सही होती है। आग जो भी चीजें हमारे चीवन में वास्तों में महत्वपून हैं वे हमें नेशल्क को पलग्ध हैं। मस्तिश्क, हमारी आत्मा, हमारा शरीर, हमारी आशाएं, हमारे सपने, हमारी आकांशाएं, हमारी बुद्ध, परिवार, बच्चों और दोस्तों का प्रेम, यहना तक की प्रकृति का उपहार, हवा, धूप और पानी भी, यह सभी अनमोल चीजें हमें निशल्क मिली हुई है और जिन चीजों के लिए हम पैसे खर्चते हैं, वे इनके मुकाबले काफी हलकी हैं, स्तरहीन और उन्हें किसी भी चीज से बदला जा सकता है, लेकिन प्रकृति की और से निशल्क मिली चीजें कभी बदली नहीं जा सकती, और दूसरी बात ये, कि मानव मन की शक्तियों का भरपूर उपयोग नहीं हुआ है, मन इतना शक्तिशाली है कि इसे जो भी काम सौपा जायक कर सकता है, लेकिन आम तोर पर हम बड़े और महत्पून कामों के बदले छोटे मोटे कामों के लिए ही इसका इस्तेमाल करते हैं, कई विश्व विद्यालेओं ने ये साबित कर द या है कि हम में से अधिकांच लोग अपनी ख्षमता का दस प्रतिशत ही इस्तेमाल करते हैं, हमारी शेश ख्षमता यूही अंचोई रह जाती है, अब आप फैसला कीजिए कि आपको क्या करना है, अपना लक्ष अपने मस्टश के रूपी जमीन में बो दीजिए, ये आपक कामयाब सेल्समैन बनना चाहते हैं, कंपनी के कुशल और सक्रिय करमचारी के रूप में जगे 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 जाना चाहते हैं, आपको सिर्फ ये करना है किस लक्ष रूपी बीज का रोपन अपने दिल और दिमाग में कर लें, जतन से एकागर चित होकर इसकी डेख भाल करें लक्ष की डिशा में आगे बढ़ें, कारिशील रहें, और एक दिन आपका सपना हकीकत में बदल जाएगा, कोई सवाल ही नहीं है कैसा ना हो, आप समझ लीजिए कि ये प्रकृति के अन्य नियमों की तरह एक नियम है, जैसा सर आईजेक न्यूटन का गुरुत्व कर्शन क नियम है, कि यदि आप किसी अमारत की छट से चलान लगा दें, तो आप नीचे ही आएंगे, उबर नहीं जा सकते, क्रकृति के सभी नियम हमेशा सही होते हैं, हमेशा कांग करते हैं, आप भी बिलकुल सकारात्मक दिशा में अपने लक्ष के बारे में सोचिए, हमेशा जा या अलसर और नर्वस ब्रेकडाउन का योग कहा जाए तो गलत नहीं होगा, आज जब चिकित सा विग्यान ने स्वास्त और लंबी उम्र पानी की दिशा में इतनी काम्याबी हासल कर ली है, लेकिन इसके बावजूद लोग समस्याओं से जूजने में तनाव गरस्त हो रह हैं, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उन्होंने महान प्राकरतिक नियमों को अपनाना नहीं सीखा, जो हमारे लिए बेहत कारगर और लाबकारी हैं, कृपिया अप साइट भी सुनिये, हमारे सोचने विचारने के तरीके में ही ये चमतका छुपा है, दरसल हर व्यक्ति अपनी समस्त सोच का ही योगफल होता है, वो स्वीकार करे या न करे, लेकिन वो आज जहां जिस स्थति में भी है, वो उसकी अपनी सोच का ही नतीजा है, हमें से हर एक को भविश में भी अपनी आज की सोच का ही प्रतिफल मिलने वाला है, क्योंकि आज कल यागले महीने यागले वर्ष, हमारी सोच की जो दिशा रहेगी, उसी से हमारा भविश या हमारा जीवन निर्धारे धोका, आपका मन मस्तश की ही आपके संपून व्यक्त और जीवन को निर्धेशित करता है, मुझे याद है एक बार में कहीं जा रहा था रास्ते में सुलक के नारे, मने एक भारी भरकम मशीन को भीशन आवास के साथ काम करते देखा, मशीन एक बार में करीब 20 तन मिट्टी उठा रही थी और एक छोटा सा आदमी पहिया हातों म था में मशीन को निर्धेशित कर रहा था, एकदम से मुझे लगा कि इस मशीन की तुलना मानव मस्तश्क से की जा सकती है और विशाल उर्जा के स्रोत इस मस्तश्क रूपी मशीन का नियंतरन हमारे अपने हाथों में है, क्या आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे और इ किसी के भरों से छोड़कर किसी खड़ में गिर जाने देंगे, या आप दोनों हाथ मजबूती से इसके वील पर जमाय रखेंगे और इसकी ताकत किसी खास उद्देश के लिए लगाएंगे, ये दोनों विकल्प आपके उपर हैं, क्योंकि आप ड्राइविंग सीट पर ब कि और ले जाता है, उसे जीवन में वे खुशियां उपलब्द कराता है, जिनका उसमें अपने और अपने परिवार के लिए कभी सखना देखा था, वहीं दूसरी और यही नियम उसे गटर में भी धखेल सकता है, सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है, कि मनुशिक किस त तिने इस प्राकरिटिक नियम की सच्चाई प्रमानिक की थी, और बात में पूरी बाइबल में बार बार इसका जिकर हुआ है, लेकिन बहुत थोड़े लोगों ने इसे समझा और सीखा है, यही कारण है कि ये लोगों के लिए अश्यर जनक है, और इसी वज़े से ये रहस भी बना रहा है, मेरा विश्वास है कि यदि आप अपने शहर की गल्यों में जाएं और एक एक कर हर व्यक्ति से पूछें के सभलता का रहसे क्या है, तो आपको महीन भर की कोशिश के बाद ऐसा एक भी आदी नहीं मिलेगा जो आपको ये बता सके, आज जो कुछ हमने जान नहीं बलकि एक उतेजना पूर्ण अभियान होना चाहिए, आदमी को अपने जंदगी पूरी जंदा दली से भरपूर जीनी चाहिए, उसे सुबे सबेरे नीन तूटने पर खुश होना चाहिए, उसे अपना मन पसंद व्यवसाए करना चाहिए, क्योंकि वो इसे बहतर से करता है, एक बार मैंने एक दैनिक के संपारक का व्याख्यान सुना था, उन्होंने अंत में जो कुछ कहा, उसे मैं कभी भूला नहीं पाया, उन्होंने कुछ इस तरह कहा था, कि अपने व्यवसाए में मैंने कई बातें जानी, एक तो ये, कि लोग मूल रूप से भले हो आई है लेकिन उस महान शिक्षक ने उस रचाईता ने समय समय पर इस रहसे का उधगाटन किया है कि तुम जैसा विश्वास करोगे वो तुम्हारे समक्ष सत्य बन कर अब तरित होगा मैं आपको परीक्षा का एक मौका देना चाहता हूँ ये परीक्षा 30 दिनों तक चलेगी यदि आपने अच्छी परीक्षा दी तो ये आपके जीवन को बहतर से बहतर रूप में पूरी तरह पदल देगी सत्रवी शतादी में वापस लोटें जब महान वैग्यानिक सर आईजक न्यूटन ने हमें भावतिकी के कुछ नियम बतलाए थे जो मनुष्य पर भी उतनी ही सच्चाई से लागू होते हैं जितने की स्ष्ष्ष्टी की अन्य वस्तूओं पर इन नियमों में से एक है कि प्रतेक्रिया की बिलकुल समान और विपरीत प्रतेक्रिया होती है यदि हम अपने आप पर इसे लागू करें तो इसका मतलब है कि हम मूले चुकाए बिना कुछ भी हासिल नहीं कर सकते तीस दिनों के आपके प्रयोग का नतीजा बिलकुल उसी अनुपात में होका जिस अनुपात में आपने प्रयास किया होका एक डॉक्टर बने के लिए आपको कई वर्षों तक कटिन परिश्चम और अध्धिन करने का मूले चुकाना होका उसी तरह औरों को समझाने या सहमत कराने में या विक्री के व्यवसाई में भी हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि चीजों को बेच सकने की या विचारों को दूसरों तक पहुँचाने की या स्वीकरित कराने की भी हमारी क्षमता कितनी है लेकिन औरों को बहतर जीवन पाने का तरीका समझाने में हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि हम अपने प्रयास में कितना मूले चुकाते हैं और हमें ये मूले चुकाने को तैयार भी रहना चाहिए अब सवाल है कि ये मूले है क्या इसमें कई बाते हैं पहली तो ये कि हमें बाउधिक रूप से और भावनात्मक रूप से ये समझ लेना चाहिए कि हम जैसा सोचते हैं बिलकुल वैसा ही बनते भी हैं। इसलिए अपने जीवन को नियंतरत करने के लिए हमें अपने विचारों को नियंतरत करना होगा। यानि हमें अच्छी तरह स पैवी रूप से निर्धारित है। यानि ये समझना होगा कि सभी सीमा रेखाएं हमारी खुद की बनाई हुई हैं और हमारे सामने कल्पना से भी बढ़कर अवसर मौचूद हैं। अर्थात हमें तमाम संकीरनताओं से और पूरबा ग्रहों से उपर उठना होगा। तीसरी अरिपने बात अपनी समस्या पर सकारात्मक रूप से सोचने के लिए खुद को प्रेरित करने में पूरी क्शमता और साहस का इस्तिमाल करना होगा। और साथ ही अपने लिए एक निश्चर्त और पष्च्ट लक्ष लिरभारित करने के दिये भी। अपने मस्टश को प्रभव कोड़ों से विचार करने का अवसर देना होगा, अपनी कल्पना को खुली छूट देनी होगी कि वो हर संभावित समाधान की परक कर सके। ये विश्वास करने से इंकार करना होगा कि लक्षे प्राप्ति के मार्ग में कभी कोई परिस्थते आपको हरा भी सकती है। जब आपको लक्षे की और ले जाने वाला मार्ग सपस्ट दिखे तो बिलकुल ततपरता से फैसला लेते हुए काम करना होगा। और अपने आपको लगातार इस तत्थ से अवगत कराते रहना होगा कि आप अपनी उपलब्धियों के ख्षेतर के बीच और बीच खड़े है और चौती बात कि आप जो कुछ भी कमाएं उसका 10% नश्चत रूप से बचाएं। ये हमेशा याद रखें कि आपका व्यवसाय चाहे जैसा भी है। यदि आप मूले चुकाने को तयार हैं तो उसमें अनंतसम भावनाएं भरी पढ़ी हैं। आईए हम उन महत्वपून ब लान भरने दें। तीसरी बात साहस। हर दिन अपने लक्ष पर एकागर चित हूँ। और चौती बात जो भी कमाएं उसका 10% बचाएं। साथ ही ये भी याद रखें कि कोई भी विचार तब तक वियर्थ है जब तक हम उसे कार्यान वित नहीं करते हैं। और अब मैं 30 दिन पर चौते हैं और हम सब किसी न किसी चीज्ज से भैभीत रहते हैं। मैं चाहूँगा कि आप एक कार्ट पर लिखें कि वो क्या चीज्ज है जिसे आप सबसे ज्यादाव ही जगकाते हैं। या फिर जीवन में एक खास मकाम की तमन्ना हो आपको, या फिर परिवार में ज्यादा तालमेल और एकता क्या भिलाशा हो, हम सब कुछ न कुछ की तमन्ना जरूर रखते हैं, आप अपने कार्ट पर स्पष्ट लिखिए, क्या आपकी कामना क्या है, ये निशित कर लीजिए क ये ही आपका एक मात्र और स्पष्ट लिख्ष है, आप अपना ये कार्ट किसी और को मत दिखाईए, बल्कि उसे अपने पास रखिए, ताकि आप दिन भर में कई बारे से देख सकें, इस पर लिखे गए लिख्ष के बारे में, हर सुबह नीन से जागने पर प्रफुलित और शांत चित्व से सोचिए, दिन भर में जितनी बार मौका मिले इस कार्ट को देखिए, और रात में सोने जाने से पहले भी देखिए, कार्ट को देखते समय ये बात याद रखें, कि आप वैसे ही बनते हैं, जैसा आप सोचते हैं, और चूँके अभी आप अपने आपका हो किया, जब आप काम से बाहर निकलते हैं, तो आस-पास फैले प्रचुरता की और देखिए, इस तरह की प्रचुरता पर आपका भी उतना ही अधिकार है, जितना औरों का है, यदि आप चाहें और प्रयत्न करें, तो ये प्रचुरता आपकी हो सकती है, अब हम थो को भै लगता हो, उसके बारे में सोचना बंद कर दीजिए, हर बार जब कोई भैनक और नकारात्मक विचार आपके मन में आएं, तो उसकी जगह पर अपने सकारात्मक और महतपून लक्षे का विचार, उसकी सजीव कल्पना मन में ले आएए, इस दोरान ऐसा समय भी जब आपको लगेगा कि ये प्रियास छोड़ दिया जाए, क्योंकि आदमी के लिए सकारात्मक सोचने के अपेक्षा नकारात्मक सोचना ज्यादा आसान होता है, और यही वज़ए है कि सिर्फ पांच प्रतिशत लोग ही काम्याब हो बाते हैं, आपकी कोशिश होनी इन 30 दिनों के लिए आपके मस्तिश का नियंतरंड पूरी तरह आपके हाथों में होना चाहिए, इस दोरान दिमाग को वही सोचना होगा जिसकी अनुमती आप दें, तीस दिनों की इस परीक्षन अवरी के दोरान हर दिन आप उससे भी ज्यादा काम करें जितना आपको करन है, इसके अलावा एक उत्साही सकारात्मक रुख बनाए रखने के लिए पहले से भी ज्यादा कोशिश करें, ये सारा कुछ ये ध्यान रखते हुए करें कि जीवन में आपको उसी अनुमतात में कुछ मिलेगा, जिस अनुमतात में आप लगाएंगे, जिस ख्षन आप किस निर्धारित करने के साथ ही, आप प्रत्येक सौ में से शीश के पंच लोगों में आके, लक्ष किस तरह हासल किया जाए, इस चिंता में अपने आपको बहुत ज्यादा मत उलजाईए, इसे पूरी तरह उस शक्ते पर छोड़ दीजिए, जो आप से ज्यादा समर्थ है, धर्मो पदेश के ये शब्द याद रखिए और उन्हें परीक्षन के दोरान हर दिन अपने सांदे रखिए, प्रशन पूछो और उसका जवाब तुम्हें प्राप्त होगा, खोजो और तुम उसे पा लोगे, दस तक दो, तुम्हारे लिए द्वार खुलेगा, क्योंकि ह इसे धांत इतना सरल है कि हमारे कटिन शब्दों में उलच कर इसे समझना शायद ज्यादा मुश्किल होगा, बस आप के लिए जरूरी है कि इन 30 दिनों के दोरान आपके सामने इस पश्च लक्षे हों और उसे पूरा करने का विश्वास थी, चाहे आप किसी भी पेशे से जुने हों, इन 30 दिनों के दोरान अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करें, जैसा अब तक आपने पहले कभी नहीं किया, हर दिन अपना लक्ष अपने सामने रखें, उसके बाइद जीवन का जो नया पहलू आपके सामने होगा, उस पर आपको खुदा श्यर होगा, प्रसिद जैसे इन शब्दों में समा गिया है, इस तरहे काम करो, मनो असफल होना संबब है, दरोती ने अपनी परीक्षन अवदी, पूरी इमानदारी और विश्वास से पूरी की, और अश्यर जनक सफलता ने उनके पूरे जीवन में बदला ला दिया, अब आप 30 दिनों तक अपन विश्वास भी जलक रहा है, कहा जा सकता है कि दर्ड लगन विश्वास का ही दूसरा नाम है, यदि आपको विश्वास नहीं है, तो आप कभी भी लगन से काम नहीं कर सकते, यदि 30 दिनों के परीक्षन के दौरान आप असफल हो जाएं, यानि नकारात्मक विशारों से प तो ये कार्ड आपके लिए नहायद जरूरी है। इसकी एक तरफ आप अतना लक्षे लिखें, जो भी आपका लक्षे हो और दूसी तरफ धर्मो पदेश की ये पंक्तियां लिखें, पूछो और वो तुम्हें मिलेगा, ढूडो और तुम उसे निश्चत पाओके, दस तक द और दौर तुम्हारे दिये खुलेगा। परीक्षन के दौरान अपने खाली समय में प्रेरक पोस्तके पढ़ें, ये आपके लिए काफी उपयोगी रहेंगी। जीवन में कभी भी कोई महानकार दिना प्रेरणा के संपन्द नहीं हो सका है। ये ध्यान रखें कि परीक्ष अपने सामने बिलकुल स्पच्च रखना है, बाकी सारी चीजें खुद बखुद तय होती चली जाएंगी। ये भी ध्यान रखें कि आप हमेशा शांत और प्रसन नचित बने रहें, किसी भी छोटी मोटी बात को इजाज़त ना दें, कि वो आपको परेशान या खिन न कर कोई नहीं चाहता कि जीवन चिंता भय और निराशा से भरा हो, इसलिए आपको हमेशा याद रखना है कि आप जो बोएंगे वही काटेंगे। अगर आप नकारात्मक विचारों की फसल बोते हैं, तो आप नकारात्मक सोच से भी भरे रहेंगे। और यदि सकारात्मक पातें धीरे धीरे भूलने लगती हैं, इसलिए इस रिकॉर्ड को बीच बीच में बजा कर अपने आपको याद दिलाते रहें कि नई आदत विकसत करने के लिए आपको क्या करना है। नियम तंतराल पर अपने पूरे परिवार के साथ बैट कर इसे सुनें, आपको ऐसे ब असफल रहते हैं। यहाँ जायज और सार्थक धंग से पैसा कमाने का सर्वोत्तम तरीका है कि लोगों को उपयोगी और आवश्यक वस्तुएं तथा सेवाएं उपलब्द कराई जाएं। हम अपने उत्पाद और सेवाओं का दिन में ही लोगों को पैसों से करते हैं। इस और सफलता हमें उसी अनुपात में हासिल होगी जिस अनुपात में हम परिश्यम करेंगे। लोगों को अपनी सेवाएं उपलब्द कराएंगे। अधिकांश लोग इस नियम को उल्टा समझते हैं। उनका मानना होता है कि अगर आप भरपूर पैसा कमा रहे हैं तो आप प्रकणिया डालूगा। आप क्या मानते हैं? आज दुनिया में कितने लोगों का जीवन के प्रति ऐसा रवय्या होका। उनकी संख्या करोडों अरुबों में होकी। जबकि हमें समझना चाहिए कि पहले इधन डालने पर ही आग मिले की। ठीक इसी तरह हमें पहले अपने सेवा कारियों पर ध्यान देना चाहिए और तब पैसों की उम्मीद करनी चाहिए। अपने आपको कभी पैसों से मत जोड़ें बलकि परिश्रम, कारे सेवा, सपनों और उन्हें साकार करनी की इच्छा से जोड़ें। आप ऐसा करके देखें। और फिर देखिए कि आपके आप सेवा कर रहे हैं, बलकि किसी और जगह से मिले, क्योंकि ऐसा नियम है, प्रतेक्रिया की समान और विपरीत प्रतेक्रिया होती है। तीस दिन की परिक्षन अवरी से एक एक दिन करके गुजरते हुए हमेशा ध्यान में रखिए कि आपकी सफलता हमेशा उस सेवा के पर दिनना करे। इस नियम में कोई अपवाद नहीं है। एक बार यदि ये नियम अच्छी तरह समझ लिया जाए, तो कोई भी विचारवान व्यक्ति अपना भागे स्वेम बतला सकता है। यदि वो और अधिक चाहता है, तो उसे लोगों को और अधिक सेवा उपलद करानी हो और यदि वो और कम की चाहत रखता है, तो उसे सेवा के परिमान में भी कम ही करनी होगी। यही वो मूल्य है जिसे आपको अपनी इच्छा और जरूरतों के लिए चुकाना होगा। यदि आप सोचते हैं कि आप औरों को दरकिनार कर स्वेम को सम्रिद कर लेंगे, तो यह की भूल है, इससे आप स्वेम को ही दरकिनार कर लेंगे। यह बिलकुल सांस लेने और छोड़ने की तरह जैसा सच है, कि आप जितना कुछ देंगे उतना ही आपको वापस मिलेगा। आप इस नियम को पलट सकते हैं, ऐसा कभी भूल कर भी मत सोचिएगा क्योंकि यह तीसरा, उन सभी कारणों पर विचार करना बंद कर दें, जो आशंका जतलाते हैं कि आप सफल नहीं हो सकते, इसके स्थान पर उन कारणों के बारे में सोचें, जो आपको सफल होने का विश्वास दिलाते हैं। अगर नकारात्मक विचार ही आप पर हावी हैं तो अपने व अपनाना चाहते हैं अपने विशय में अपनी धारना को बदलें। आपने जिस आदर्श सफल व्यक्ति का अनुसरन करने का फैसला किया है, उसकी जगह पर स्वेम को रख कर सोचें और उसका अभिनाय करें। बानब सभिता के ग्याद इतिहास की शुरुआत से ही विश्व परिक्षन पूरा करें, इसे दोहराएं और फिर दोहराएं। हर बार ये आदितें आपके भीतर आत्मसाथ होती चाहेंगी, ज्यादा से ज्यादा। और एक दिन ऐसा भी आएगा जब आप आश्चेर करेंगे कि आप किसी और धंग से कैसे जीवन व्यतीत कर रहे थे। इस भरपूर मिलेगा, लेकिन इससे भी ज्यादा महत्तपून है कि आपको शान्ती मिले। और ये नियम अपना कर आप उन किने चुने लोगों में शामिल हो जाएंगे जो शान्त, आनंद पून और सफल जीवन गतीत कर रहे हैं। आज से ही आरंब कीजिए, याद रखिए, ख आने के लिए एक बिलकुल नया जीवन आपके सम्मुक है।